मैं आपके प्रति बहुत ही आभारी हूँ कि आपने दुनिया के बिशालतम लोगतंत के मंदिर में मुझे अपना विचार रखने का मौका दिया है मैं आपके प्रति बहुत ही आभारी हूँ और आज इस आदली सदन में उन तमाम मानिये सदुस्यों के प्रति आभार प्रकट करता हूँ उनका अभिननन करता हूँ स्वागत करता हूँ बधाय देता हूँ जो आज इस महान सदन में अपने पेच्छेत्रों से जीत काए है मानिए स्वपति जी मैं अपने नेता मानिए अखलेश यादो जी के प्रति आभार प्रकट करता हूँ कि उन्होंने एक ऐसी सीट जो अजोध्या में है प्रभू स्री राम मर्जादा पुशुत्रम राम की धरती पह है जिस सीट के लिए चोवन फैलावाद के लिए देश और दुनिया की निगाहे लगी थी और आज मानिए आज जब चुनाव हो गया है जब वहां की देवत्तुल्य मत्रदाताओं ने मुझे चुनाव जिता कर भेजा है तो आज केवल हिंदुस्तान में ही नहीं सारी दुनिया में चर्चा है मानिवर मैं देवत्तुल्य मत्रदाताओं को आभार प्रकट करता हूँ रभू स्री राम के प्रति अपनी आस्था वाभार प्रकर करता हूं और मैंने महामहिम राष्ट पती जी के अब्यवास्ण को सुना और देखा मन्वर ये 39 प्रिष्ट का है लेकिन मुझे खेद है कि महामहिम राष्ट पती जी का नाम यहां होना चाहिए था जहां संसत के समझ भारत की राष्ट पत का अभिवास्ण ये दुनिया के में किस तरह के में सज़ जाएगा हमारे देश में कौन से राष्ट पती है उनका क्या नाम है इसको मन्वर होना चाहिए था मन्वर मुझे बड़ा ही आश्चर हुआ जब ये 39 पेश के विवास्ण में कहीं पर भी अज़ध्या का नाम नहीं है मर्जादा प्रुशूत्म राम की धर्ती का नाम नहीं है जहां से मर्जादा केवल अज़ध्या में ही नहीं सारे देश में मर्जादा अंबित हुई है उसका कहीं चित्तर नहीं है मानुवर मुझे बड़ा ही अफसोस हुआ कि अभी पर्षों में गया था अज़ध्या में वहां की गलियों को देखा था की चड़ भरा है और जहां पर हमारे देश के आधरिये प्रधानमंति जी ने छे महिने पहले एक रेलवे स्टेशन का जो अज़ध्या के नाम है उसका उद्गाटन किया था देर सोसे जादा बाउंडरी वाल है धह गई है और सबसे दुखत पहलू है मन्वर सबसे दुखत पहलू है कि स्टेशन से आकर के केवल हिंदुस्तान कहीं नहीं दुनिया के ना जाने कितने लोग प्रभूराम स्रिराम के मंदिर का दर्शन करन के लिए जाते हैं एक किलो मीटर की सड़क है इतनी गंदगी है इतनी गंदगी है कि लगता है सारी दुनिया की गंदगी अजोद्या में आ गई है अब कैसे कैसे लोग कैसे कैसे लोग दर्शन करने के लिए जाते हैं प्रभूराम के मंदिर में जाएंगे तो सारी गंदग को पैर से चप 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 करके जाएंगे और यही नहीं मन्वर मैं और आगे बढ़ा तो वहां पर जलायन जलायन एक अज़द्धा का प्रभू सिराम के मंदिर के पास का जराइन मौला पाणी भरा है और इतना पानी भरा है और दलतों को महला है और पानी भरा है और शुना है उसके निकासी के लिए पैसंगोर कोन रुफे राठ गुआ है लेकिन पता कि वहाँ पर एरो ड्रम बना है लेकिन एरो ड्रम बनने में गरीबों को किसानों को पैसा नहीं दिया गया और अफसोस की बात है कि हर साल शक्पाइप मार्च के एंड में सरकील रेट बनता है सरकील रेट के द्वारा जमिलों का मूलिका निर्हार होता है लेकिन अफसोस के साथ कहना पड़ता है हमारे उत्तरदेश के हर जिलों में सरकील रेट बना है लेकिन आज साथ साल हो गया है फैदाबाद के अजुद्या के किसानों के जमीनों के लिए सरकील रेट न बनने के कारण उनकी जमीनों को कौणियों के दाम पर बाही लोगों को को सालह काम किया है हमारे नेता के पास न यहाने कितने लोग का हैं हम कहें तराएं हम Чए म मर्जादा दोबे जिधे? यैय को दूए कि ए रूटा, टो जै कि एूट, जो एडर पोटार को, जै कि लुट को जिसके लाएँ ले वडिंदी में उल कर सक दो कर दो, एल के भर ड्याँ हपıtक धूडर को भाकरस्वेलग,